हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे चैनल cooking with soni में। आज हम लोग बनाएंगे एक नई तरह की मिठाई, जिसके लिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमने 1 कप शक्कर लिया है और हाफ कप पानी लिया है। दोनों को मिलाकर गैस पर रख कर इसको पिघलाना है। जिस तरह से हम लोग गुलाब जामुन का चाशनी बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से बनाना है। इसमें ऐड करेंगे हम नींबू का एक स्लाइस, देख सकते हैं आप। इसको डालकर हमको 4 से 5 मिनट के लिए बॉईल करना है, ज़्यादा नहीं, जिससे कि हम लोग की जो चीनी है वो भी मेल्ट हो जाए और जो नींबू का टेस्ट है वो भी हम लोग के सिरप में आ जाए। तो चलिए अपना शुगर सिरप बना के तैयार कर लेते हैं। 3 से 4 मिनट हो चुका है। देखिए दोस्तों, अब जो है हम लोग अपना जो नींबू का स्लाइस है उसको निकाल लेंगे। अब हम लोग गैस को ऑफ कर देंगे। ऑफ करके इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे, देख सकते हैं आप। तो चलिए अब हम लोग अब डो की तरफ चलते हैं। इसके लिए हमने 1 कप मैदा लिया है, मैदा ले लिया है। इसके लिए 1 गिलास पानी लिया है। एक बर्तन ले लीजिए जिसमें 1 गिलास पानी लीजिए, दो से दो चम्मच चीनी डालिए और 1 चम्मच घी ऐड करेंगे। इन तीनों के मिश्रण को फिर से गैस पर रखेंगे और इसको मेल्ट करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। देख सकते हैं दोस्तों, चीनी हम लोग की मेल्ट होने लगी है। अब देखिए दोस्तों, हम लोग का मिश्रण बन के तैयार हो चुका है। घी और चीनी तीनों और पानी तीनों ही एक साथ मिल गए हैं। अब इसमें हम लोग अपना मैदा जो है उसको डाल लेंगे। डाल के चम्मच की सहायता से चलाते हुए इसको मिला लेंगे, बिल्कुल इस प्रकार से। गरम है इसलिए चम्मच की सहायता से मिला लेते हैं इसको अच्छी तरह से मसल मसल के। इसमें ऐड करेंगे हम इलायची पाउडर हाफ टी स्पून। इसको भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी गर्म है दोस्तों, इसलिए हाथ से इसको छू नहीं पा रहे हैं। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब इसे हम हाथों की सहायता से मसल मसल के इसका आटा तैयार कर लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, हम लोग का आटा लगभग ठंडा हो चुका है। एकदम से ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गर्म ही रहने देना है। इतना गर्म कि जो हम लोग हाथ लगाए तो जले नहीं, बर्दाश्त कर सके, इतना गर्म चाहिए। अब इसको हम लोग को पाँच मिनट तक करीब इसको अच्छे से मसल मसल के आटा को लगा लेना है, बिल्कुल इस प्रकार से। इसी तरीके से कीजिएगा दोस्तों, नहीं तो फिर आपका जो मिठाई है वो अच्छी तरह से फूलेगा नहीं। देख सकते हैं आप दोस्तों, ये पाँच मिनट हो चुका है मसलते हुए। देखिए हम लोग का आटा कितना सॉफ्ट बन के तैयार हो चुका है। देख सकते हैं कितना कैसा लचीला आटा है। तो चलिए अब हम लोग की मिठाई का शेप बनाते हैं। इसके लिए केक बनाने का जो पाइपिंग होता है, नोज़ल होता है, उसको लेंगे। मेरे पास अभी नहीं है पाइपिंग, सिर्फ नोज़ल है, वो भी छोटा है। आपके पास अगर बड़ा है तो आप बड़ा नोज़ल यूज़ कीजिए और बनाइए। मेरा छोटा है इसलिए छोटा छोटा आ रहा है। तो चलिए सभी को बना के तैयार कर लेते हैं। दोस्तों ये बहुत छोटा है, बहुत टाइम लग रहा है, इसलिए हम दूसरे तरीके से बनाएंगे। आटा का एक डो लेना है, इसको दोनों हाथों की सहायता से इसको पतला रोल बना लेना है। चाकू की सहायता से इसे छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। ये आपको लग रहा है कि गुलाब जामुन है, लेकिन ये गुलाब जामुन नहीं है। इसका टेस्ट गुलाब जामुन से बहुत ही डिफरेंट है। एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत सिंपल और टेस्टी है। तो चलिए अब हम लोग तेल की तरफ चलते हैं, चेक करते हैं तेल हम लोग का गर्म हुआ है कि नहीं। तेल हम लोग का गर्म हो चुका है। अब इसको निकाल लेंगे और अपने जो मिठाई हमने बना के रखी है उसको इसमें डालेंगे तलने के लिए, एक एक करके। मीडियम फ्लेम पे ही तलिएगा। अच्छे करसी की सहायता से चलाते हुए इसको भुनना, सॉरी तलना है। इसको हम लोग को गोल्डन ब्राउन होने तक इसको तल के लेना है अच्छी तरीके से। deep frying करना है अच्छी तरीके से, बिल्कुल ही गोल्डन ब्राउन करना है इसको। देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। बस पाँच मिनट और इसको तलेंगे।
कंटिन्यू चलाते हुए तलिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। दोस्तों, फास्ट आंच पे मत तलिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। मीडियम फ्लेम पे तलिएगा, जिससे कि अंदर तक पके और अच्छी तरह से तल जाए। तो देखिए, अब हम लोग का जो मिठाई है बिल्कुल परफेक्ट है। हम लोग ने जो इसे चाशनी है उसमें निकालेंगे, डायरेक्टली ऐड करेंगे चाशनी में। देख सकते हैं दोस्तों, हमने सारे मिठाई चाशनी में डाल दिए हैं। अब इसे ढक के रख देंगे साइड में और फिर से तेल की तरफ चलेंगे। और हम लोग ने जो दूसरे हाथ से रोल बना के तैयार किए थे मिठाई, उसको भी तल के ले लेंगे, बिल्कुल उसी तरीके से गोल्डन ब्राउन। दोस्तों, ये सिंपल है, स्वीट है और बहुत ही अच्छी डिश है। एक बार ज़रूर बनाइएगा, इस दिवाली कुछ नया ट्राई कीजिए। देखिए दोस्तों, ये लगभग हम लोग का तैयार हो चुका है। देख सकते हैं फूल कर किस तरीके से हुआ है। तो चलिए अब इसको भी हम लोग अपनी चाशनी में ऐड कर लेते हैं। ढक के इसको 15 से 20 मिनट के लिए या फिर आधा घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि पूरा चाशनी अब्जॉर्ब कर ले। देखिए 20 मिनट हो चुका है, इसको निकालते हैं। देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से डीप हो चुका है सभी मिठाई में। जो हम लोग की शुगर सिरप है वो सोक कर लिया है, देख सकते हैं आप। तो चलिए अब हम लोग इसको निकालते हैं प्लेट में। दोस्तों, एक बार ज़रूर बनाइएगा, इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं लगता है और मेहनत भी नहीं है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। कैसा लगा आपको मेरी रेसिपी कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको हाथ से तोड़ के दिखाती हूँ, बिल्कुल ही फूल चुका है और हर एक मिठाई से चाशनी निकल रहा है, इतना चाशनी ऑब्जर्व कर चुका है। चलिए जो हमने हाथ से बनाया था उसको भी तोड़ के दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों इसका खाने में टेस्ट भी बहुत अच्छा है, खट्टा मीठा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा लगता है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। Thank you.